हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? बहुत अच्छे होंगे। देखिए माई सेल्फ प्रदीप यादव, हम पढ़ रहे हैं Time and Distance, उसी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन कहता है ए और बी एक ही बिंदु से एक ही दिशा में और एक साथ शुरू करते हैं। आगे कहता है 10 किलोमीटर की परिधि वाले एक वृत्ताकार पथ के चारों ओर चलते हैं और जिनकी चाल जो दे रखी है 3 किलोमीटर प्रति घंटा और 2 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो कितने घंटे के बाद वह फिर से प्रारंभिक बिंदु पर मिलेंगे? तो आप बताइए दोनों व्यक्ति के लिए पथ कौन सा है? वृत्ताकार पथ है और इस पथ की दूरी कितनी है? 10 किलोमीटर। तो हम कह सकते हैं पहले शुरुआत जो करी है दोनों ने एक ही बिंदु से करेंगे, ए और बी दो एक बिंदु पर थे। तो अब आपसे पूछा गया है, आपसे ये पूछा है कितने घंटे के बाद, घंटे का मतलब आप कह सकते हैं कितने समय के बाद वह दोबारा से एक साथ मिलेंगे। तो आपसे पहले तो समय निकालना है, तो आप बताइए ए का समय निकालना है, तो ए ने एक बार इस पर घूमने में कितना समय लिया? तो आप बताइए चाल बराबर देखिएगा समय बराबर क्या होता है, तो समय बराबर होता है दूरी और बटे चाल होती है। अब बताइए दूरी का मतलब है एक बार चक्कर कितना है, 10 है, 10 किलोमीटर, और इस पर एक ही चाल कितनी रही है, 3 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप कह सकते हैं ए के द्वारा एक बार चक्कर लगाने में कितना समय लगा, दस बटे तीन घंटा। इसी प्रकार से हम बी का समय निकाल सकते हैं, बी का समय निकाल सकते हैं। तो आप बताइए बी के लिए भी दूरी कितने की है, 10 किलोमीटर की, और बी की चाल कितनी है, 2 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप बताइए बी के द्वारा एक चक्कर लगाने में कितने घंटे का समय लगेगा, 5 घंटे का समय लगेगा। अब वो कहता है दोनों कितने समय बाद एक साथ दोबारा से मिलेंगे, इसका मतलब दोनों का Time बराबर होना चाहता है। जब भी कोई संख्या एक साथ हो या एक साथ मिलना चाहता है तो समय बराबर यहाँ पर होना चाहिए। तो अब बताइए जब इनका समय एक साथ हो जाएगा, समय बराबर हो जाएगा तो एक साथ मिल जाएंगे। तो अब बताइए दस बटे तीन और पांच को बराबर करना है, तो आप जानते हैं इसके नीचे एक लिखा है तो यहाँ 10 है और यहाँ कितना है, 5 है, तो दोनों का क्या निकाल दीजिएगा एलसीएम, क्योंकि एलसीएम वाले में नीचे वाले नंबर से कोई मतलब नहीं होता, ऊपर वाले से निकाल दीजिएगा। तो आप बताइए 10 और 5 का एलसीएम कितना होता है, 10, और नीचे दोनों का एचसीएफ कितना है, 1 आएगा। तो हम कह सकते हैं कितने घंटे बाद, 10 घंटे बाद वह एक समय एक साथ आएगा कि जो दोनों एक साथ मिल जाएंगे। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, 10 घंटे। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक हवाई जहाज, एक हवाई जहाज एक समबाहु त्रिभुज की भुजाओं पर क्रमशः 300 किलोमीटर प्रति घंटा और 200 किलोमीटर प्रति घंटा और 240 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से उड़ता है, तो त्रिभुज के चारों ओर उड़ते समय उसकी औसत गति कितनी होनी चाहिए? आप ये जानते हैं समबाहु का मतलब होता है जिसकी सारी भुजाएं क्या हो, समान हो। इसका मतलब हवाई जहाज के लिए हर देखिए हर भुजा बराबर होगी।
तो इसका मतलब हवाई जहाज़ समान दूरी चलता है तीन बार। अब मैं आपसे कहूँ तीनों बार चलने में उसकी चाल अलग अलग है। पहले की चाल कितनी है? 300 किलोमीटर प्रति घंटा। और दूसरे की चाल कितनी है? 200 किलोमीटर प्रति घंटा। और तीसरी की चाल कितनी है? 240 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपसे क्या पूछा है? हवाई जहाज़ की जो है औसत चाल बताइए इसके चारों ओर घूमने में। तो मैं आपसे कह सकता हूँ औसत क्या होता है? तो आप कहेंगे कुल दूरी औसत चाल, आप कहेंगे कुल दूरी ऊपर आएगी और कुल समय नीचे आएगा। मगर आप ये पता है कि देखिए तीनों चाल ने बराबर दूरी चली है, तो हम कह सकते हैं कि चाल में भी तो दूरी होती है, तो यहाँ दूरी कितनी है? 300, और यहाँ कितनी है? तो आप कह सकते हैं 200, और यहाँ कितनी है? 420 है। तो इन सबसे कटने वाली एक संख्या मान सकते हैं। तो इन सबसे कटने वाली दूरी मान लीजिएगा, मान लीजिए कितनी है? 1200। पहली भुजा, दूसरी भुजा भी कितनी? 1200, और तीसरी भुजा भी 1200, क्योंकि दूरी तो बराबर है। तब बताइए ये 1200 जो चलेगी तो इसकी चाल कितनी होगी? 300। तो कितना घंटे लगना चाहिए? जब काटेंगे तो चार घंटे। और इसकी चाल कितनी है? 200, तो यहाँ कितना घंटे लगना चाहिए? छह घंटे। और इसकी चाल जो है आप बता सकते हैं 240 है, तो इसे कितने घंटे लगना चाहिए? पाँच घंटे। तो टोटल distance ऊपर है, टोटल Time नीचे है। तो आप बताइए निकाल सकते हैं। तो आप बताओ इनको हम तीनों को जोड़ें तो कितना आएगा? छत्तीस सौ। और नीचे जब हम जोड़ते हैं तो नीचे आएगा पंद्रह, और जब पंद्रह से हम भाग करेंगे पंद्रह दूनी तीस होता है, अब बचा कितना? पंद्रह चौका साठ। तो आप कह सकते हैं कि पूरे की पूरी एवरेज speed कितनी आई है चारों तरफ़ घूमने में? 240, और यही इसका आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक साइकिल एक निश्चित दूरी को तय करने में तेरह घंटे का समय लेती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि देखिएगा वह दूरी के पहले भाग, तो यहाँ पर पहले भाग का मतलब फ़र्स्ट हाफ़ है, पहला आधा भाग दिया है, पहला आधा भाग सात किलोमीटर प्रति घंटा से और दूसरा आधा भाग छह किलोमीटर प्रति घंटा से। आप मुझे बताइएगा एक दूरी है, हमें नहीं पता कितने किलोमीटर की है, मगर वो दूरी है उसका आधा भाग, तो आधा का मतलब जितनी भी टोटल दूरी है उसका आधा भाग में चाल कितनी रहती है उसकी? सात किलोमीटर प्रति घंटा। तो आधे भाग में कितनी रहती होगी? उसने कहा आधे शेष भाग में रहती है छह किलोमीटर प्रति घंटा। अब पूरे टोटल यहाँ से यहाँ तक की दूरी को चलने में कितना समय लगा है? उसने कहा है तेरह घंटे का समय लगा है। तो अब बताइएगा, यदि मैं आपसे कहूँ रास्ते की जो एक चाल होती है शुरू से लेकर लास्ट तक, उसको हम क्या कहते हैं? औसत चाल कहते हैं।
तो औसत चाल कैसे निकाली जाती है? टोटल दूरी अपॉन टोटल Time. तो यहाँ दूरी एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब है बराबर दूरी है, जितनी पहली दूरी है उतनी ही बाद की दूरी है। तो आप अपने हिसाब से दूरी मान सकते हैं। तो आप कहेंगे अपने हिसाब से कौन सी माने, इस चाल में दूरी कितनी है सात और इस चाल में छह है, तो इन दोनों से कटती हुई एक दूरी मान लीजिएगा। तो आप कह सकते हैं बयालीस दूरी पहले है और बयालीस ही दूरी बाद में है। तो अब बताइए ये दूरी को चलती किस चाल से है, सात के हिसाब से, तो सात से आप करेंगे तो सात छंग बयालीस और बाद वाली सात। अब बताइए ऊपर क्या आएगा, चौरासी बटे सात। तो ये क्या आ चुकी है, रास्ते की औसत चाल आ चुकी है। अब औसत चाल आ चुकी है और टोटल Time दे रखा है, तो अब आपको दूरी निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी। दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणा गुणा समय होता है। तो आप बताइए चाल कितनी दे रखी है, एवरेज पूरे रास्ते की चौरासी बटे सात, और समय कितना दिया है, तो आप कहेंगे तेरह घंटे दिया है। तो सॉरी सात बटे यहाँ तेरह आएगा, देखिए चौरासी, क्योंकि सात और छह कितना होता है तेरह, तो यहाँ भी कितना आएगा तेरह आएगा। तो अब तेरह से तेरह कट जाएगा, तो आप बता सकते हैं दूरी कितनी आएगी, चौरासी किलोमीटर, और यही आपका आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, राम की औसत गति क्या है। औसत गति पूछा है, यदि वह बिंदु x से बिंदु y तक 8 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाता है और बिंदु y से x तक 12 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से वापस लौट के आता है, तो उसकी औसत गति क्या है। तो राम जाता है x से y तक कितनी चाल से, तो आप कह सकते हैं 8 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है, लेकिन वापस कितनी चाल से आता है, तो उसमें चाल दे रखी है 12 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप मुझे बताइए दो चाल है रास्ते में, पहली वाली चाल कितनी है आठ है और बाद वाली चाल कितनी है बारह है, और दोनों चाल के लिए बराबर क्या है, दूरी है। तो अब बताइए आप औसत चाल निकाल सकते हैं, तो औसत चाल कैसे निकालेंगे, तो दो चाल हो और दोनों के लिए दूरी बराबर, तो आप इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं, two x y upon x plus y. तो बताइए पहली चाल कितनी है, दो गुणा आठ गुणा बारह, और दोनों को हम जोड़ेंगे तो नीचे क्या आएगा, बीस आ जाएगा। अब देखिएगा चार से काट दीजिएगा, चार पंजे कितना होता है, बीस होता है, चार दूनी आठ होता है। अब बताओ ऊपर कितना आएगा, बारह दिखेगा, बारह दूनी चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस बटे पांच औसत चाल आ चुकी है राम की। अब पांच से इसको भाग कर दीजिएगा तो आप कहेंगे पांच नम पैंतालीस होता है, तीन बचा पांच छह तीस। तो पूरे रास्ते की आने और जाने की औसत चाल कितनी होगी, आने और जाने की औसत चाल कितनी होगी, नौ दशमलव छह किलोमीटर प्रति घंटा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सोहन और मोहन स्कूल से तीन दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा और चार दशमलव, सॉरी, चार किलोमीटर प्रति घंटा से चलना शुरू करते हैं। यदि वे एक ही दिशा में चलना शुरू करते हैं तो उन्हें डेढ़ किलोमीटर दूर होने में कितना समय लगेगा? तो बताइए, मोहन है और मोहन और सोहन एक ही बिंदु से चलते हैं, मोहन, सोहन है और मोहन है, एक ही बिंदु से चलते हैं। अब दोनों की चाल कितनी है? पहले वाले की चाल है, सोहन की कितनी है? तीन दशमलव पांच किलोमीटर प्रति घंटा और मोहन की चाल है चार किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप मुझे बताइए, जहां दो चाल एक साथ काम करती हैं तो सोहन के अंदर भी चाल है और मोहन के अंदर भी चाल है, तो दो चाल एक साथ चल रही हैं तो उनको हम मिलाकर क्या कहते हैं? सापेक्ष चाल कहते हैं। आप जानते हैं सापेक्ष चाल का मतलब ही क्या होता है? साथ चलना। तो चलेंगे क्या? दूरी, और लगेगा क्या? समय। तो इसे ही तो आप सापेक्ष चाल कहते हैं। मगर सापेक्ष चाल की खास बात क्या होती है? यदि ये दो चाल डायरेक्शन अपोजिट में है तो जुड़ जाती हैं और सेम है तो घट जाती हैं। तो बताइए सोहन और मोहन की चाल कौन सी डायरेक्शन में है? सेम में। तो आप सापेक्ष चाल कितनी आएगी? तो सापेक्ष चाल जो आएगी दोनों को घटा दीजिएगा तो चार में से साढ़े तीन जाएगा तो पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप इसको क्या कह सकते हैं? आप ये कहेंगे पॉइंट फाइव किलोमीटर का गैप बनता है कितने घंटे में? एक घंटे में इनके बीच में गैप कितने का बन जाता है? पॉइंट फाइव किलोमीटर का, यदि वो एक ही स्थान से चले हैं तो। अब बताइए बनाना कितना दूर है? तो आप कह सकते हैं एक दशमलव पांच, तो इसमें गुणा किससे कर सकते हैं आप? तीन से ऊपर गुणा कर दो तो तीन से नीचे गुणा, तो जैसे ही तीन से ऊपर गुणा करोगे तो कितनी दूरी हो चुकी है? साढ़े पांच, और यहाँ सॉरी एक दशमलव पांच और नीचे कितने घंटे आ चुका है? तीन घंटे, और यही इसका आंसर हो जाएगा। तीन घंटे में उनके बीच की दूरी कितनी हो जाएगी? एक दशमलव पांच किलोमीटर हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक निश्चित दूरी डी एक साइकिल चालक द्वारा निश्चित समय में तय की जाती है। यदि एक घुड़ एक घुड़दौड़ समय टी के दुगने समय में आधी दूरी तय करता है तो साइकिल चालक की गति और घुड़ गति का अनुपात ज्ञात करिए। तो एक बात बताइए, एक साइकिल चालक है तो साइकिल चालक, तो आप मुझे बताइए साइकिल चालक कितनी दूरी डी और कितने समय में? टी समय में तय करता है, लेकिन वो कहता है उतनी ही दूरी, उतनी दूरी सॉरी नहीं, उससे आधी दूरी। तो आधी दूरी कितनी है? पहले डी थी तो डी बाई टू, और उससे कहता है दुगने समय में, कितने समय में? दुगने समय में। तो पहले समय कितना था? टी था। तो अब कितना हो जाएगा? दुगने समय में। उसने कहा एक घुड़दौड़ टी समय के दुगने समय में आधी दूरी तय करता है। तो आप मुझे बताइए, चाल का अनुपात पूछा है तो चाल बराबर क्या होती है? ऊपर दूरी आती है और नीचे क्या आता है? समय आता है। अब बताइए साइकिल वाले की दूरी कितनी है? डी है। और Time कितना था? टी था। और इसी प्रकार से इधर इधर क्या है? डी बाई टू और नीचे आ जाएगा टू और टी आ जाएगा। तो ये टू नीचे आ जाएगा तो डी बाई टी और यहाँ आ जाएगा डी बाई फोर टी। अब यदि मैं देखिए रेशियो में समान चीज़ कट जाती है तो अब इसका एक बटे एक बटा चार आएगा तो चार को इधर ले आएँगे तो आप कहेंगे अनुपात कितना होगा? चार अनुपात एक होगा। इसका मतलब साइकिल सवार की चाल कितनी है? तो चार है और घुड़वाल घुड़दौड़ की चाल कितनी है? एक है। और यही आपसे अनुपात पूछा था। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। उसने कहा एक शहर का नक्शा एक दशमलव कितने पचास हज़ार के पैमाने पर बनाया गया है। तो इस नक्शे पर दो शहर के बीच की दूरी कितनी है? बारह सेंटीमीटर है। तो दोनों शहर की वास्तविक दूरी ज्ञात करिए। तो अब देखिए ये पैमाना है, एक अनुपात कितना? पचास हज़ार। अब देखिए दो शहर के बीच की दूरी कितनी है? बारह सेंटीमीटर है। तो वास्तविक दूरी कितनी है? तो आप कहेंगे पैमाना ये है तो पचास हज़ार को बारह से गुणा कर देंगे, पचास हज़ार गुणा बारह। तो अब देखना गुणा बारह जैसे हम करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर? तो पचास हज़ार पहले ही था। अब देखिए बारह पंजे साठ, तो चार ज़ीरो पहले थे, पाँच ज़ीरो हो जाएँगे। तो ये आ जाएगा, ये क्या है? सेंटीमीटर है। और आप जानते हैं कि देखिए सेंटीमीटर में देखिए एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? सौ। और एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक हज़ार। तो तीन ज़ीरो ये रहे और दो ये रहे, और इसी के स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं? छह किलोमीटर। आप बना सकते हैं, भारी नहीं है। इसका मतलब दो शहरों के बीच की दूरी कितनी होगी? छह किलोमीटर दूरी हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? यदि एक व्यक्ति ए से बी तक 50 किलोमीटर की गति से यात्रा करता है, उसने कहा एक व्यक्ति है ए से बी तक कितनी गति से? 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है। यदि वह अपनी चाल कितनी बढ़ा दे, वो कहता है 50 परसेंट बढ़ा देता है, सॉरी 40 परसेंट वृद्धि कर देता है, तो दोनों यात्राओं के लिए उसकी औसत गति ज्ञात करिए। तो मैं आपसे कहूँ पहले चाल कितनी थी?
पहले चाल कितनी थी? पचास थी, और पचास का बस चालीस परसेंट बढ़ाएगा तो आप बताइए कितना होगा पचास का? बीस परसेंट, बीस, तो बीस बढ़ेगी तो कितनी हो जाएगी? सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप कह सकते हैं पहली वाली चाल कितनी है? पचास है, और बाद वाली चाल कितनी है? सत्तर है। यदि वह ए से बी पचास से जाए और ए से ही बी यदि वो किससे जाए? सत्तर सत्तर से जाए, तो दोनों की औसत चाल ज्ञात करिए। तो आप जानते हैं दोनों चाल के लिए बराबर क्या है? दूरी बराबर है। अब दूरी बराबर होती है तो औसत चाल के लिए आप फॉर्मूला लगा सकते हैं दो दूरी के लिए और दोनों के लिए, सॉरी दो चाल के लिए, और दोनों चाल के लिए क्या बराबर हो? दूरी बराबर हो। Two x y upon x plus y. तो अब बताओ कितना आएगा? दो गुणा एक्स का मान कितना है यहाँ पर? पचास, और बाई का मान कितना है? सत्तर, और दोनों को हम जोड़ते हैं तो कितना आएगा? एक सौ बीस आएगा। जीरो से देखिएगा, एक जीरो से एक जीरो काट सकते हैं, इससे डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? छह आएगा। ऊपर कितना आ चुका है? पांच सत्ते पैंतीस और बटे छह। अब हम इसको भाग करते हैं, देखिए अब बताओ छह से हम भाग करेंगे तो कितनी बार जाए? छह पर देखिए छह पंजे तीस होता है, तो पांच गया, अब बचा कितना? पचास बचा। तो अब मैं आपसे कहूं कितनी बार जाएगा? छह अट्ठे अड़तालीस होता है, बचा कितना है? दो, और छह तिया अट्ठारह, तो हम कह सकते हैं अट्ठावन दशमलव तीन तीन किलोमीटर औसत चाल आ जाएगी, और यही आपका आंसर हो जाएगा। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और बेसिक सा हल्का सा क्वेश्चन है, कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। उसने कहा एक बस क्रमशः तीन किलोमीटर प्रति घंटा और पांच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से बस की दिशा में गतिमान दो व्यक्ति को पार करती है। यदि बस पहले व्यक्ति को दस सेकंड में और दूसरे व्यक्ति को ग्यारह सेकंड में पार करती है, तो आप मुझे बताइए किस प्रकार का सवाल है ये? तो एक बस है, ऐसे बस होगी और उसके सामने दो व्यक्ति हैं, दो व्यक्ति हैं, एक पहला व्यक्ति आगे होगा, दूसरा व्यक्ति उसके पीछे होगा, क्योंकि इन दोनों की भी चाल सेम नहीं है। पहले वाले की चाल कितनी है? तीन किलोमीटर प्रति घंटा, और दूसरे वाले की चाल कितनी है? पांच किलोमीटर प्रति घंटा। अब बस, तो आपसे मैं कहूं बस के अंदर भी क्या है? चाल है, और इन दो व्यक्ति के अंदर भी क्या है? चाल है। तो आप बताइए पहले बस किसको पार करेगी? इस व्यक्ति को पार करेगी तो इसके साथ सापेक्ष चाल बनाएगी, और यही बस फिर अगले व्यक्ति को पार करेगी, इसके साथ भी क्या बनाएगी? सापेक्ष चाल बनाएगी, क्योंकि जहां दो चाल एक साथ काम करती है वहां सापेक्ष चाल बन जाती है। तो अब इस बस ने इसको पार करने में कितना समय लिया? दस सेकंड का समय लिया। तो अब बताइए, और इसको पार करने में कितना समय लिया? ग्यारह सेकंड का। तो आपसे पूछा गया है बस की चाल ज्ञात करिए। जब भी इस तरह का सवाल आए तो आप देखिए Time का रेशियो बना हुआ है या नहीं बना हुआ है। Time का रेशियो बना हुआ है अच्छी बात है, नहीं बना हुआ तो बना लेंगे, और कुछ नहीं करना, इसकी गुणा इससे कर देनी है। तो दस तिया तीस और ग्यारह पंजे पचपन। और जो ये देखेगा ग्यारह पंजे पचपन, और जो भी आएगा उसका अंतर करेंगे, और इसका अंतर किसके बराबर होता है? समय के, और इन समय का अंतर कितना? एक है। तो अब बताइए कितना बचेगा? और पच्चीस ही बचेगा। और ये पच्चीस किसकी चाल को बता, जो भी ये अंतर आएगा ना वो वो किसकी चाल होगी? बस की चाल होगी। आप इसे प्रॉपर करना चाहते तो सापेक्ष चाल निकालनी पड़ेगी और दूरी दोनों की बराबर करनी पड़ेगी। अरे आपको एग्जाम में सवाल आता है इस तरह का तो आप हंड्रेड परसेंट इसी तरह से करिएगा, गलत कभी नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो कहता है दो कारें अहमदाबाद से, देखिए अहमदाबाद से शुरू होती हैं और विपरीत दिशा में चलती हैं, जिसमें एक कार की गति दूसरी कार से कितना है? 200 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है। यदि वह 9 घंटे बाद 400 सॉरी 4500 किलोमीटर दूर हैं तो दोनों कारों की गति का योग ज्ञात करिए। तो अब बताइए दोनों कारों के अंदर क्या है? दोनों विपरीत दिशा में है। दोनों कौन सी दिशा में है? विपरीत दिशा में है। अब एक की चाल जो है, एक की चाल मान लीजिए कितनी है? एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, तो दूसरे की चाल उससे कितनी ज्यादा है? आप कहेंगे 200 किलोमीटर ज्यादा है। तो आप कह सकते हैं इसकी चाल कितनी होगी। तो मैं आपसे एक बात पूछूं कि ये बताइए दोनों की दोनों बसें चल रही नहीं चल रही हैं? इसके अंदर भी क्या है? चाल है, और इसके अंदर भी क्या है? चाल है। और जहां दो चाल एक साथ काम करती है उन दोनों से एक चाल बनती है जिसको हम क्या कहते हैं? सापेक्ष चाल कहते हैं। आप मुझे बताइए सापेक्ष चाल का मतलब होता है दोनों दूरी चलेंगे और दोनों का ही समय होगा। इसका मतलब सापेक्ष में किसी एक का कुछ नहीं होता, दोनों का होता है। अब बताइए वे दोनों नौ घंटे बाद कितना दूरी बनाते हैं? 4500। इसका मतलब हम कह सकते हैं दोनों की दोनों की दूरी देखिएगा कितनी बनी है बीच में? 4500। और कितने समय में बनी है? नौ घंटे में बनी है। तो 4500 किसने चली होगी? दोनों ने चली होगी और दोनों का समय होगा। और जब भाग करेंगे इससे तो ये चाल किसकी आएगी? दोनों की चाल आएगी। तो अब ये दोनों की चाल आएगी तो पहली बस कौन सी बस? पहली बस और दूसरी बस की डायरेक्शन कौन सी थी बताइएगा? डायरेक्शन थी अपोजिट डायरेक्शन, और अपोजिट डायरेक्शन में दोनों चालें जुड़ जाती हैं। तो आप बताइए पहली बस और दूसरी बस की चाल जुड़कर कितना बनाती है? 500 बनाती है। और आपसे यही तो पूछा है दोनों कारों की चाल का योग बताइए, और चाल का योग कितना होगा? 500 होगा। बस इतना करने के बाद आप आंसर मार सकते हैं, कोई भारी सवाल हो नहीं सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कहता है विपरीत दिशा में यात्रा करने वाले दो, देखिए कौन सी डायरेक्शन में, विपरीत दिशा में यात्रा करने वाले दो मोटरसाइकिल चालक बीच में किसी बिंदु पर मिलते हैं। इसका मतलब क्या है? डायरेक्शन कौन सी है? अपोजिट डायरेक्शन है। तो जब अपोजिट डायरेक्शन है और कहीं बीच में ही मिलते हैं दो मोटरसाइकिल चालक, अब मिले हैं, ये इधर से आया ये इधर आया, तो यहाँ क्या है, ये मिले हैं।
आगे क्या होता है, देखिए इसके बाद उन्हें उनके गंतव्य स्थान तक पहुँचने में क्रमशः, तो आप बताइए ये मान लीजिएगा पहला मोटरसाइकिल चालक है और ये कौन सा है, दूसरा है। तो ये जब इधर से चल के आया है तो ये वापस नहीं जाएगा, ये अपने गंतव्य पे जाने के लिए यहाँ से मिलने के बाद इधर पहुंचेगा। तो आप बताइए ये कौन सा चालक इस समय चल रहा है, दूसरा चालक चल रहा है। तो इसको चलने में दूसरे चालक का क्या लगा होगा, समय लगा होगा नहीं लगा होगा? और ये समय कितना है आपको बताएगा। और पहले वाले चालक का इस पर जाएगा तो ये कौन दूरी चल रहा है, पहला वाला चालक चल रहा है, और जब ये चल रहा है तो इसका ही समय होगा। तो अब एक बात बताओ, आगे क्या दे रखा है, उनके गंतव्य पर पहुँचने का नौ और सोलह घंटे लगता है मिलने के बाद। इसका मतलब पहले वाला यहाँ कितने में पहुँचता है, नौ घंटे में पहुँचता है, और दूसरा वाला यहाँ कितने घंटे में पहुँचता है, सोलह घंटे में पहुँचता है। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा, देखिए पहली चाल बटे दूसरी चाल। आप जानते हैं ये क्या है, चाल है, और चाल के सामने कभी भी समय नहीं होता उस चाल का, क्योंकि चाल और समय इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। यदि एक ही चाल है तो एक ही चाल के सामने एक का समय नहीं होगा। और ये पढ़ा होगा फॉर्मूला आपने, तो यहाँ क्या आ जाएगा, T two upon T one. इसका मतलब पहली वाली चाल है तो समय दूसरे वाले का आएगा, और दूसरी वाले की चाल है तो पहले वाले का समय आएगा। तो बताइए ये पहली चाल थी, इसके सामने समय किसका है, दूसरे वाले का होगा नहीं होगा। तो यहाँ क्या लिख सकते हैं, पहली चाल अपॉन दूसरी चाल बराबर यहाँ कितना लिखेंगे आप, सोलह बटे नौ, और उस पर क्या लगेगा, स्क्वायर रूट लगेगा। तो सोलह का स्क्वायर रूट कितना होता है, चार होता है, तो ऊपर चार आएगा और नीचे कितना होगा, तीन। तो दोनों की चाल का अनुपात कितना होगा, चार अनुपात तीन हो जाएगा। बड़ा अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, पी और क्यू 120 मीटर के एक वृत्ताकार मार्ग के चारों ओर समान बिंदु से समान दिशा में 20 मीटर पर मिनट और 12 मीटर पर मिनट की चाल से एक साथ दौड़ना शुरू करते हैं। तो वो कहता है कितने बिंदु पर वो मिलेंगे एक साथ। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, तो आप बताइए एक वृत्ताकार मार्ग है कितने मीटर का, 120 मीटर का एक मार्ग है, और इस पर कितने व्यक्ति हैं, दो व्यक्ति हैं, एक पी है और एक कौन है, क्यू है। अब दोनों की चाल दे रखी है, तो मैं आपसे कहूँ पहले वाले की चाल कितनी है, तो उसकी चाल है 20 मीटर प्रति मिनट। इसका मतलब एक मिनट में कितना दूरी, 20 मीटर। आगे कहता है दूसरे की है 12 मीटर पर मिनट। पर आपसे पूछा क्या गया है वो इंपॉर्टेंट है, वे कितने बिंदु पर एक साथ मिलेंगे। इसका मतलब समय नहीं पूछ रहा है, कितने बिंदु पर एक साथ मिलेंगे। तो यहाँ बताइए कितनी दूरी है।
ये एक बार चलने में 20 मीटर चलता है और ये एक मिनट में कितनी? 12 मीटर चलता है। तो इन दोनों से मिलने का एक दूरी क्या होगी? 60 मीटर की होगी नहीं होगी? जब एक बार चलने के बाद 60 मीटर चलने के बाद दोबारा से मिलेंगे और टोटल कितनी दूरी है? 120 मीटर है। तो आप कह सकते हैं इतनी दूरी चलने में भी ये कितनी बार मिल जाएँगे? 60 के हिसाब से तो 60 से इसे भाग कर देंगे तो आप कह सकते हैं दो बार मिल जाएँगे। तो दो बार एक साथ ये मिल जाएँगे एक चक्कर लगाने में और यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक बस सुबह पाँच बजे आगरा से रवाना होती है और दोपहर बारह बजे दिल्ली पहुँच जाती है। तो आप इस सवाल में ऐसे लिखेंगे चलने का का समय। तो ये चलने का समय किसी भी शहर से हो सकता है, किसी भी स्थान से हो सकता है। और फिर लिखना है आपको पहुँचने का समय। ये क्वेश्चन दो बार आ चुका है इस तरह का और इसको करने का इससे आसान तरीका नहीं हो सकता। चलने का समय, पहुँचने का समय। तो चलने का समय सुबह पाँच बजे था आगरा से और पाँच बजे से चलने के बाद और ये है अपने स्थान पर क्या बजे पहुँच जाता है? बारह बजे पहुँच जाता है। पहुँचता कहाँ है वो टेंशन नहीं लेनी है। पहुँचता कितने बजे है? बारह बजे। फिर आपसे कहता है आठ बजे एक बस चलती है दिल्ली से, तो ये इसके चलने का टाइम कितना है? आठ बजे। मगर इसके पहुँचने का टाइम कितना है? तीन बजे। तो अब एक बात बताइए, तो आपसे पूछता है रास्ते में जब ये मिले होंगे, मिलने का समय बताइए। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप बताइए दोनों के चलने का टाइम इसका पाँच बजे और इसका आठ बजे, तो आप अपने सवाल में कोई सा भी टाइम ले सकते हैं जो भी लेंगे। तो आप कहते हैं हम पाँच के हिसाब से करेंगे, तो आप कहेंगे पाँच बजे के बाद आप मिलाना चाहते हो तो पाँच के अनुसार आप टाइम लेंगे। तो अब बताइए पाँच के हिसाब से ये पहुँचा क्या बजे है? बारह बजे। तो रास्ते में कितने घंटे लगा? तो आप कह सकते हैं सात घंटे। घटाने में गलती ना हो जाए। अब पाँच के हिसाब से इसका समय निकालेंगे तो आप बताइए तीन को हम क्या लिख सकते हैं? बारह और तीन पंद्रह होता है, तो पंद्रह में से घटाना आसान हो जाएगा। तीन के अनुसार आप गलत घटा सकते हैं। तो यहाँ पाँच है और यहाँ पंद्रह है, तो घटाएँ कितने? तो इसका मतलब दस घंटे। तो इस जो समय आपने यहाँ लिया है ना, उसके हिसाब से पहले पहुँचने का समय, उसी के हिसाब से दूसरे पहुँचने का समय निकालेंगे आप। यहाँ आठ लेते तो आठ के हिसाब से निकालते, तो ध्यान रखिएगा। अब नीचे जो आएगा अपने अपने रास्ते का समय, इसने अपने रास्ते में कितना समय लिया और इसने अपने रास्ते में कितना समय लिया। तो पाँच बजे चलने वाला बारह बजे पहुँचता है तो कितने घंटे चला? सात घंटे। और नीचे प्लस आएगा। और आठ बजे चलने वाला व्यक्ति पंद्रह पे पहुँचता है तो कितने घंटे रहा? ये भी कितने घंटे आएगा? सात घंटे। और इतना करने के बाद बस सिर्फ सोल्व करना है, कोई गलती होने के चांस नहीं रहेंगे। तो आप मुझे बताइएगा, तो यहाँ तो पाँच बजे है ही।
कोई दिक्कत है नहीं। अब बताओ यहाँ कितना आएगा, सत्तर ऊपर आ जाएगा और नीचे क्या आएगा, चौदह। अब चौदह पंजे क्या होता है, सत्तर होता है। तो पाँच बजे चले थे और क्या घंटे बाद मिलेंगे, पाँच घंटे बाद। तो पाँच और पाँच दस, इसका मतलब ये क्या बजे मिल जाएँगे, दस बजे। और वो भी कौन से वाले, ए एम, क्योंकि शुरुआत तो सुबह से हुई है तो पाँच घंटे बाद ए एम ही रहेगा और यही इसका आंसर हो जाएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के हिसाब से। दो सवाल अब तक आ चुके हैं इस तरह से, आगे भी ये मिलेंगे देखिएगा। आगे कहता है सवाल देखिएगा, दो कार एक्स और वाई क्रमशः 50 किलोमीटर प्रति घंटा और 75 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से ए से बी तक की यात्रा करते हैं। अब देखिएगा, पहले ही बताइए दो कार हैं, पहली कार कौन सी है एक्स और दूसरी कौन सी है वाई है, और जिनकी चाल कितनी है, पहले की 50 किलोमीटर प्रति घंटा है और दूसरी की कितनी है, 75 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब आगे क्या कहा इसने, आगे कहता है, आगे कहता है बेटा यदि x को इस यात्रा में y की तुलना में दो घंटे अधिक समय लगता है तो a से b के बीच की दूरी ज्ञात करिए। इसका मतलब दोनों पॉइंट्स कौन कौन से थे बीच में, ये a था और ये क्या था, b था। अब उसने कहा इसके समय और इसके समय में कितने का अंतर है, दो घंटे का। इसका मतलब जितने समय में ये इस यात्रा को पूरी करता है तो ये उससे दो घंटे कम समय में यात्रा को पूरी कर लेता है। इसका मतलब दोनों के बीच का टाइम डिफरेंस कितना है, दो घंटे है। और ये क्वेश्चन आपने इतना करा है कि आप इसको गलत कर ही नहीं सकते। देखिए दो चाल हैं और दोनों के लिए क्या बराबर है, दूरी बराबर है, और दोनों चाल के समय का अंतर दे रखा है। तो आप इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं, डी बराबर एक्स वाई, और देखिए समय का अंतर है तो नीचे एक्स माइनस वाई आएगा, और समय का योग होता तो प्लस आ जाता। और किससे गुणा कर दीजिएगा, टाइम डिफरेंस से, तो कितना है, तो टी। तो यहाँ प्लस होगा तो टाइम का योग होना चाहिए, और यहाँ माइनस है तो यहाँ टाइम का अंतर होना चाहिए, तो बीच की दूरी निकल जाएगी। तो आप मुझे बताना यहाँ पर देखिएगा, तो पहला कितना है पचास है और दूसरा कितना है पिछहत्तर है, और दोनों घटाएँगे तो बड़े में छोटा घटाएँगे तो यहाँ कितना आएगा पच्चीस, और टाइम डिफरेंस कितना है दो घंटे है। तो आप बताइए पच्चीस तिया कितना होता है, पिछहत्तर होता है। अब पाँच तिया पंद्रह, अब पंद्रह दूनी तीस होता है। अब बताओ तीस क्या हो चुका है, दूरी हो चुकी है। तो ये कितनी दूरी आ चुकी है ए से बी के बीच की, तो ए से बी के बीच की दूरी आ चुकी है तीन सौ किलोमीटर। मतलब आपसे क्या पूछा है, ए से बी के बीच की दूरी, तो आंसर क्या जाएगा तीन सौ किलोमीटर। इतना सही सवाल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, देखिए एक गोली दो सेकंड में 900 मीटर की दूरी तय करती है, तो कितनी दूरी तय करती है 900 मीटर की, मगर कितने समय में, दो सेकंड में।
तो मैं देखिए इस सेकंड को देखिए यहाँ से हटाऊँगा तो ऊपर क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। अब इस समय देखिए कह सकता हूँ दो से भाग करूँ तो दो से भाग करें तो हमसे पूछा गया है किलोमीटर प्रति घंटा, दो से भाग करें तो ऊपर कितना आएगा, चार हज़ार पाँच सौ मीटर पर सेकंड। यही तो आएगा, नहीं आएगा? आप बताइएगा, आपसे चाल पूछिए किलोमीटर प्रति घंटा तो मीटर पर सेकंड का रेशियो कितना होता है, पाँच होता है, क्योंकि आप जानते हैं दो रेशियो होते हैं, तो मीटर पर सेकंड का पाँच होता है और किलोमीटर का कितना होता है, अट्ठारह। तो हमें जिसमें कन्वर्ट करना होता है उससे गुणा करते हैं। अब पाँच से भाग करेंगे तो देखिए पाँच नम पैंतालीस, नौ सौ, और आप जानते हैं अट्ठारह नंबर कितना होता है, एक सौ बासठ होता है। और कितने ज़ीरो आ जाएँगे यहाँ पर देखिएगा, जब इसे हम भाग करेंगे तो यहाँ कितने ज़ीरो आ जाएँगे, क्योंकि उसने कहा था दो सेकंड है, अब दो सेकंड में कितना है, नौ सौ, तो सॉरी यहाँ नौ नब्बे था, नौ सौ नहीं था, तो ये जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर सोलह सौ बीस आपकी मीटर दूरी आ जाएगी। ये जो दूरी थी वो नब्बे थी, हमने नौ सौ लिख ली थी, तो यहाँ कितना आएगा चार सौ पचास, और यहाँ क्या जाएगा नब्बे, और नब्बे की गुणा किससे करेंगे हम अट्ठारह से, तो आपका आंसर क्या आएगा सोलह सौ बीस हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, यदि कोई व्यक्ति अपने घर से कार्यालय तक सामान्य गति का 80 परसेंट पैदल चलकर जाता है तो उसे कार्यालय पहुँचने में 18 मिनट की देरी हो जाती है। इसका मतलब क्या है, एक व्यक्ति की सामान्य चाल थी, क्या है, सामान्य कोई चाल थी, उस सामान्य चाल का कितने परसेंट से, 80 परसेंट से पैदल चल के जाए, तो अब बताइए पहले जो चाल थी पैदल चल के जाए तो पहले वाले समय से कितना ज़्यादा समय लगता है, 18 मिनट की देरी से पहुँचता है। इसका मतलब जो समय पहले लगता था और जो समय आज लगा है उन दोनों के बीच में अंतर कितने मिनट का है, 18 मिनट का है। तो आप देखिए सवाल में क्या पूछा है, अब उसने पूछा उसकी सामान्य गति के साथ उस दूरी को कवर करने में लिया गया समय बताइए। तो अब मुझे बताइए तो सामान्य चाल क्या माने, तो आप सामान्य चाल देखिए 80 परसेंट को आप क्या लिख सकते हैं, अस्सी बटे सौ, तो आप कह सकते हैं चार बटे पांच। तो पहली वाली चाल क्या होगी, पाँच होगी, तो अब वाली चाल कितनी होनी चाहिए, चार, क्योंकि पाँच पहले पाँच होगी तो अस्सी परसेंट कितना होगा, चार हो जाएगा। आप मुझे बताइए क्या दोनों चाल के लिए दूरी बराबर है? पहले भी तो घर से देखिए कार्यालय जाता था, आज भी घर से कार्यालय जाता है, बस बदली है क्या, चाल बदली है। तो आप बताइए चाल का अनुपात कितना है, चाल का अनुपात है पांच अनुपात चार, पहली पाँच थी अब चार हो जाती है। और जब दूरी नहीं बदलती तो चाल से निकाल सकते हैं हम समय का अनुपात। तो समय का अनुपात और चाल के अनुपात में देखिए इनवर्सली प्रोपोर्शनल रेशियो होता है, तो यहाँ चार आ जाएगा और यहाँ पाँच आ जाएगा। अब मुझे बताइए रास्ते में चाल कितनी हो, पाँच हो तो रास्ते का समय चार होगा, और रास्ते में चाल चार हो तो रास्ते का पहुँचने का समय कितना होगा, पाँच होगा। मगर दोनों समय का अंतर कितना होगा, एक होगा। मेरे हिसाब से एक है, सवाल में कितने का अंतर है, अट्ठारह का, तो अट्ठारह चौक बहत्तर।
और देखिए अट्ठारह पंजे नब्बे होता है। तो आपसे पूछा क्या है, सामान्य समय बताइए। तो सामान्य चाल कौन सी थी? तो सामान्य चाल थी पाँच, और जो पाँच के सामने जो समय लिखा होगा वो सामान्य समय होगा और वही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक व्यक्ति सामान्य गति का सात बटे आठ से यात्रा करता है तो वह सामान्य समय से बाईस मिनट की देरी से गंतव्य पर पहुँचता है। वही सवाल है जो पीछे था, पहले कितनी चाल थी? तो उसने कहा सात बटे आठ चाल कर देता है। तो आप कह सकते हैं पहली चाल क्या मान लो आठ, और आठ का सात बटे आठ निकालेंगे तो कितनी चाल हो जाएगी, सात है। तो दोनों चाल के लिए क्या नहीं बदला है? तो दोनों चाल के लिए दूरी नहीं बदली है। तो आप जानते हैं जब दूरी नहीं बदलेगी तो चाल से हम क्या निकाल सकते हैं, समय का अनुपात निकाल सकते हैं। तो अब बताइए चाल का अनुपात क्या है, पहले आठ थी और आठ से कितनी होगी, सात, और इसी चाल का अनुपात को हम समय का बना देंगे तो सात ऊपर आ जाएगा, आठ नीचे आ जाएगा। रास्ते की चाल आठ हो तो रास्ते में समय सात लगेगा, और रास्ते की चाल सात हो तो रास्ते का समय आठ लगेगा। तो दोनों के रास्ते के अंतर कितना आएगा समय का, एक आएगा। और सवाल में कितना है, बाईस मिनट का अंतर है, तो एक बराबर बाईस है। तो आप बताइए पूछा क्या है, सामान्य समय ज्ञात करिए। तो सामान्य चाल क्या थी, आठ थी, तो जो आठ होगी, आठ के सामने जो समय होगा वो सामान्य समय होगा, तो सात गुणा बाईस हो जाएगा, और सात गुणा जब बाईस होगा तो एक सौ चौवन क्या आ जाएगा, मिनट आ जाएगा, और यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक आदमी साइकिल पर हॉस्टल से कॉलेज पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की, देखिए पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा तेज गति से जाता है तो दो मिनट की देरी से पहुँचता है। यदि वह साइकिल को बीस किलोमीटर प्रति घंटा तेज गति से दौड़ाता है तो वह दो मिनट पहले पहुँच जाता है। तो हॉस्टल और कॉलेज के बीच की दूरी ज्ञात करिए। तो वो आदमी हॉस्टल से कॉलेज जाने में कितनी चाल रखे, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल रखे, तो जो कॉलेज का पहुँचने का निर्धारित समय है उससे कितना मिनट लेट हो जाता है, दो मिनट की देरी हो जाती है। तो आप बताइए, लेकिन यदि वह हॉस्टल से देखिए कॉलेज तक जाने में कितनी चाल रखे, उसने कहा बीस रखे, तो वही निर्धारित समय से, जो निर्धारित समय था उससे दो मिनट पहले पहुँच जाता है। तो आपसे पूछा है कॉलेज से हॉस्टल के बीच की दूरी ज्ञात करिए। तो आपको मैं इस सवाल को कई बार करा चुका हूँ। तो अब बताइए दो चाल है रास्ते में, मगर दोनों चाल की दूरी नहीं बदली है, मगर बदला है तो क्या है, टाइम डिफरेंस बदला है, क्योंकि पहले अलग चाल थी और बाद वाली अलग चाल है। तो बीच की दूरी कैसे निकाल सकते हैं, डी बराबर पहली चाल गुणा दूसरी चाल, और यदि समय का अंतर है तो नीचे चाल का अंतर आ जाएगा एक्स माइनस वाई, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, जो भी समय का अंतर है। तो जो उससे आप क्या निकाल सकते हैं, बीच की दूरी निकाल सकते हैं। तो आप बताइए पहली चाल कितनी है, पंद्रह है, और दूसरी चाल बीस है। अब दोनों को घटाएँगे तो नीचे पाँच आएगा और यहाँ टाइम डिफरेंस आएगा। तो टाइम डिफरेंस कितना है, दो मिनट लेट और दो मिनट जल्दी, तो कितने मिनट का आएगा अंतर, चार मिनट का। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, यहाँ मिनट है और आपकी चाल कायम है घंटे में, तो इस मिनट को भी आप घंटे बना लेंगे तो साठ से भाग कर देंगे, तो यहाँ भी क्या बन जाएगा, घंटे बन जाएगा। तो आप बताइए पाँच से काट दीजिए, पाँच दिया पंद्रह होता है, और जब इसको हम इससे काटेंगे तो तीन बार, और तीन से तीन ये कट जाएगा, तो आप कह सकते हैं कितने किलोमीटर आएगा, चार किलोमीटर। इसका मतलब हॉस्टल से कॉलेज के बीच की दूरी कितनी है, चार किलोमीटर। आप इस फॉर्मूले के सहारे से कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका है, एक व्यक्ति छात्रावास से 45 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से कॉलेज जाता है तो पाँच मिनट की देरी से पहुँचता है। यदि वह 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जाता है तो वह चार मिनट पहले पहुँच जाता है। तो वही सेम सवाल है। तो बताइए चाल कितनी हो, 45 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो जो कॉलेज पर पहुँचने का निर्धारित समय है उससे कितने मिनट लेट पहुँचता है, पाँच मिनट की देरी से पहुँचता है। लेकिन उसी भी दूरी के लिए चाल कितनी रखे, वो कहता है साठ चाल रखे, तो जो कॉलेज पर पहुँचने का निर्धारित समय है उससे कितने मिनट पहले पहुँच जाता है, चार मिनट पहले पहुँच जाता है। तो अभी बताइए, अभी आपसे मैंने कहा था दो चाल है रास्ते में, मगर दोनों चाल के लिए बराबर दूरी है। तो अब दूरी निकालने के लिए आपको इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं, पहली चाल गुणा दूसरी चाल, और यदि टाइम डिफरेंस है पहुँचने में तो इन चाल का यहाँ अंतर आता है, और यदि योग है, आने और जाने का योग है तो यहाँ योग आ जाता है, और वही टाइम यहाँ लगा सकते हैं। तो अब मुझे बताइए कितना लिखेंगे आप, तो 45 गुणा 60 और बटे यहाँ पर देखिए 60 में से 45 कितना आएगा, 15। और यहाँ ध्यान रखिएगा क्योंकि चाल काय में है, घंटे में है, तो समय का डिफरेंस निकालिए पहले, तो कितना आएगा, नौ मिनट का, क्योंकि एक जल्दी है और एक लेट है, तो चार मिनट जल्दी, देखिए जल्दी पहुँचता है और पाँच मिनट लेट पहुँचता है, तो टाइम डिफरेंस कितना होगा, नौ मिनट का। तो यहाँ नौ मत लीजिएगा, मिनट है और मिनट को हम घंटे बनाएँगे, साठ से भाग कर सकते हैं, तो यहाँ भी घंटे आ चुका है, साठ से साठ कट चुका है और पंद्रह तिया पैंतालीस होता है, तो आप कह सकते हैं बीच की दूरी दोनों की कितनी होगी, सत्ताईस किलोमीटर होगी, और आप कर सकते हैं। आप इसे रेशियो मेथड से भी लगा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं आगे। वो कहता है एक हजार किलोमीटर की दूरी तय करने में कैरो और डेविड के द्वारा लगने वाले समय का अनुपात कितना है, तेरह अनुपात इक्कीस है। इसका मतलब क्या है, एक हजार की दूरी है, एक हजार किलोमीटर की दूरी है। अब वहाँ पर कैरो और डेविस उस दूरी को चलते हैं, तो डेविस के लिए भी दूरी कितनी है, एक हजार, और सॉरी कैरो के लिए भी एक हजार और डेविस के लिए भी एक हजार दूरी है, तो दोनों के लिए दूरी नहीं बदली है। तो आप जानते हैं जब दूरी ना बदले और रास्ते में कितनी चाल है? दो चाल है। और दोनों चाल के लिए क्या नहीं बदली है? दूरी नहीं बदली है। तो आप कह सकते हैं दूरी सवाल में कांस्टेंट है, कोई फ़र्क नहीं डालेगी। चाल से क्या निकाल सकते हैं? समय। और समय से क्या निकाल सकते हैं? चाल। तो आप मुझे बताइए क्या दे रखा है आपको? समय का अनुपात दिया है। तो समय का अनुपात कितना दिया है? समय का अनुपात है तेरह अनुपात कितना है? इक्कीस है। तो इसी को हम क्या निकाल सकते हैं? चाल का अनुपात। तो विपरीत हो जाएगा तो इक्कीस अनुपात कितना बन जाएगा? तेरह। और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इक्कीस अनुपात क्या हो जाएगा? तेरह आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। सेम क्वेश्चन है तो वो ये अनुपात यहाँ पर कितना है? पंद्रह अनुपात सोलह है। और किसका है? समय का है। तो आप कहेंगे तो यहाँ किस चीज़ का अनुपात? चाल का अनुपात क्या होगा? सोलह अनुपात पंद्रह हो जाएगा। कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है। तो सोलह अनुपात पंद्रह हो जाएगा। इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? राज इक्यावन किलोमीटर की इक्यावन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक निश्चित दूरी दो सही एक बटा तीन घंटे में तय करता है। इसका मतलब क्या है? राज जो है इक्यावन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से कितने? दो सही एक बटा तीन घंटे में एक दूरी तय कर लेता है। अब बताइए पहले क्या निकालने दूरी तो दूरी कैसे निकाली जाती है? दूरी बराबर होता है चाल गुणा चाल गुणा समय होता है। तो अब मैं आपसे कहूँ, देखिएगा, चाल कितनी है इसकी? इक्यावन है। इक्यावन गुणा तीन दूनी छह, और छह एक सात सात बटे कितना होगा? तीन हो जाता है, क्योंकि यही तो आपसे पूछा है। तो अब मैं आपसे पूछूँ यहाँ कितना आएगा? उन्नीस आ जाएगा। अब देखिएगा, उन्नीस ना देखिए यहाँ कितना आएगा? आप जब इसे काटेंगे उन्नीस तिया कितना होता है? देखिए सॉरी सत्रह आएगा वहाँ पर कितना आएगा? सत्रह। तो आप काट सकते हैं, जब तीन से इसको डिवाइड करेंगे तो ऊपर कितना आएगा? यहाँ पर कितना आता है? सात। तो जब भाग करेंगे तो सत्रह सत्रह सत्तर कितना होता है? एक सौ उन्नीस हो जाएगा। तो इसका मतलब दूरी टोटल कितनी थी? एक सौ उन्नीस थी। सॉरी एक सौ उन्नीस थी। अब वो कहता है कि अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से उस दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा? तो दूरी आपके पास है, और इस दूरी को किससे चलना है? अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना है। तो सत्रह से काट दीजिएगा, सत्रह सत्तर एक सौ उन्नीस होता है और सत्रह चौका अड़सठ होता है। ऊपर कितना आएगा? सात और नीचे क्या आएगा? चार घंटे का समय लगता है। तो चार ही का ना, चार बचा कितना? तीन और तीन बटे चार घंटे का समय लगेगा। तो एक सही तीन बटा चार आपका समय हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? दो स्थानों के बीच की दूरी देखिए बासठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से ये आपका गलत लिखा है, ये तीन सही एक बटा दो घंटे हैं में पूरा किया जा सकता है। तो आप बताइए कितनी दूरी है?
सॉरी चाल कितनी है? बासठ किलोमीटर प्रति घंटा। और इस चाल से किसी दूरी को कितने घंटे में तय किया जा सकता है? तीन सही एक बटा दो घंटे में तय किया जा सकता है। तो हम दूरी निकाल सकते हैं। दूरी कैसे निकालेंगे? तो आप जानते हैं दूरी बराबर क्या होता है? जिसकी चाल उसका ही समय, तो उसी क्या निकल जाती है? दूरी निकल जाती है। तो आप बताइए चाल कितनी है? बासठ। और समय कितना है? तीन दूनी छह एक सात, और सात बटे कितना होगा? दो। तो दो से काटेंगे तो यहाँ कितना आएगा? इकतीस, और सात ही का सात होता है और सात या इक्कीस होता है। तो दो सौ सत्रह क्या आ चुका है? किलोमीटर आ चुका है। यदि गति को आठ किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दें तो मैं आपसे कहूँ गति कितनी थी? आठ किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जाए तो गति कितनी हो जाती है? सत्तर हो जाती है। सत्तर हो जाती है। अब बताइए सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है। अब बताइए उसको कहता है कितना समय बचा लेगा, तो समय निकालिए पहले। तो समय बराबर क्या होगा? बचने वाला तो समय बाद में निकलेगा, पहले ये पता चले कितना समय लगता है। तो 217 बटे सत्तर के हिसाब से, तो यदि मैं इसे आप सात से काट लूं तो नीचे क्या आएगा? दस आएगा, और सात देखिए सात या इक्कीस होता है, अब बचा सात ही का ना सात होता है, ऊपर कितना आएगा? इकतीस बटे दस आ जाएगा। और इसको हम दस से भाग करें तो दस से जब भाग करेंगे तो तीन भाग पूरा जाएगा, तो एक बटा दस घंटे का समय लगेगा। अब जब इसको हम लिखेंगे तो तीन घंटे पूरे, अब इसमें कितने मिनट होते हैं? साठ, और साठ को जब हम इससे भाग करेंगे तो बताइए कितना आ जाएगा? छह। इसका आप कह सकते हैं तीन घंटे छह मिनट का समय लगता है। तो पहले कितने घंटे का समय लगता था? पहले लगता था साढ़े तीन घंटे का। कितने घंटे का? साढ़े तीन घंटे का, तीन घंटा तीस मिनट का। तो कितना समय बचा लेता है? क्योंकि अब पहले तीस मिनट लगते थे, अब तीन घंटा छह मिनट लगते, तो कितना घंटे कितना समय बचा है? तो आप कहेंगे चौबीस मिनट का समय बचा लेता है, और यही आपका आंसर हो जाएगा, चौबीस मिनट आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। वो कहता है पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक ड्राइवर, तो गति से एक ड्राइविंग करने करने पर एक महिला एक मिनट पहले कार्यालय पहुँच जाती है। इसका मतलब है एक महिला है, कितनी चाल से चलती है? 45 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है, तो जो कार्यालय पर पहुँचने का समय है उसमें कितने मिनट पहले पहुँच जाती है? एक मिनट पहले पहुँच जाती है। जबकि वह उसी दूरी को कितने से चले? 40 किलोमीटर प्रति घंटा से चलती है, तो जो कार्यालय पर पहुँचने का समय है उससे कितना मिनट देर हो जाती है? तीन मिनट की देरी हो जाती है। अब उसने पूछा है उसके द्वारा पूरी देखिए उसके द्वारा पूरी की गई दूरी कितने किलोमीटर थी। अब एक बात बताइए, तो मैं आपसे कहूँ दो चाल थी और दोनों चाल के लिए बराबर क्या है, बराबर क्या है, दूरी बराबर है। तो आप बताइए इस तरह का सवाल आप कर सके हैं बहुत बार, X Y upon X minus Y और टाइम डिफरेंस कितना है वो यहाँ रख दीजिएगा। तो आप बताओ पहली चाल कितनी है, पैंतालीस है, और दूसरी चाल कितनी है, चालीस है, और दोनों का अंतर कितना आएगा, पांच आएगा। और मैं आपसे कहूं टाइम डिफरेंस कितना होगा, चार का होगा, तो चार बटे कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। अब देखिएगा जीरो से जीरो कट जाएगा, आप काटिए पांच से काटिए, पांच नम पैंतालीस होता है। अब तीन से काट दीजिएगा, तीन तिया नौ और तीन दूनी छह। अब इस दो से इसको काट दीजिएगा। अब जो बचा है ध्यान से देखिएगा, तीन बचा है, दो बचा है और यहाँ चार बचा है। और जब हम इनकी गुणा करेंगे तो आप कहेंगे चौबीस किलोमीटर बीच की दूरी आएगी और यही आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह के सवाल तो आप बहुत बार कर चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक व्यक्ति एक यात्रा में तीस किलोमीटर दूरी को दस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से और अगली चालीस किलोमीटर दूरी को आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से और साठ किलोमीटर दूरी को बारह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करता है, तो औसत गति याद करिए पूरी रास्ते की। तो आप बताइए कितनी दूरी थी पहले, तीस किलोमीटर दूरी, और कितनी चाल से चल, चलता है, दस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है। आगे है चालीस किलोमीटर की दूरी को कितनी चाल से चलता है, आठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है। बचती दूरी है शेष दूरी साठ किलोमीटर और इसको चलता है बारह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है। तो आप मुझे बताइएगा औसत क्या होता है, total distance upon total time होता है। तो टोटल distance आपके पास है तीस प्लस चालीस प्लस साठ। आप इस दूरी को देखिए, इस दूरी को चलने में चाल क्या है, दस है, तो एक घंटे में दस जाती है तो तीस को जाने में तीन घंटे लगेंगे। इसी प्रकार से एक घंटे में आठ जाता है तो चालीस को जाने में पांच घंटे लगेंगे, और एक घंटे में बारह जाती है तो साठ को जाने में भी पांच घंटे का समय लगेगा। ऊपर टोटल कितनी आ जाती है, एक सौ तीस, और नीचे जो आपका समय आ जाता है पांच पांच दस तीन तेरह। और जब हम इससे इसको डिवाइड करेंगे तो आपकी जो औसत चाल आ जाएगी पूरे रास्ते की वो कितनी हो जाएगी, दस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। ये आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ मुलाकात करते हैं।